Hello guys, welcome to daily current affairs. Daily current affairs YouTube channel में आपका स्वागत है। आज है 7 अगस्त और आज के जो भी करंट अफेयर क्वेश्चन होंगे उन्हें हम देखेंगे, साथ ही उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और फैक्ट को भी डिस्कस करेंगे। आज के Current Affairs के वन लाइनर्स की पीडीएफ आप हमारे telegram group से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे telegram group का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आज के करंट अफेयर क्वेश्चंस को देखने से पहले एक बार कल के Current Affairs का फास्ट रिवीजन कर लेते हैं। तो आइए देखते हैं, ई रक्षाबंधन जागरूकता कार्यक्रम किस राज्य द्वारा चलाया गया है? तो इसे आंध्र प्रदेश राज्य द्वारा चलाया गया है। यहाँ के करंट सीएम है Y S Jagan Mohan Reddy ji. World breast feeding week प्रतिवर्ष कब से कब मनाया जाता है? तो इसे 1 से 7 अगस्त के बीच मनाया जाता है। हरियाणा के वन विभाग ने हाल ही में एरियल सीडिंग के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया है। इसे किस आईआईटी ने डिजाइन किया है? तो इसे आईआईटी कानपुर ने डिजाइन किया है। किस राज्य सरकार ने हाल ही में एक मास्क अनेक जिंदगी जन जागरूकता अभियान चलाया है? तो इसे मध्य प्रदेश सरकार द्वारा चलाया गया है। मध्य प्रदेश के करंट सीएम हैं शिवराज सिंह चौहान जी। किसे एचडीएफसी बैंक के नए सीईओ के रूप में चुना गया है? तो शशिधर जगदीशन जी को चुना गया है। ये आदित्य पुरी जी को रिप्लेस करेंगे। किस मिनिस्ट्री ने आत्मनिर्भर भारत स्वतंत्र भारत पर क्विज कंडक्ट कराने के लिए माई गवर्नमेंट के साथ कोलेबोरेशन किया है? तो रक्षा मंत्रालय ने किया है, जिसके यूनियन मिनिस्टर हैं मिस्टर राजनाथ सिंह। मोहम्मद इरफान अली ने किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? तो उन्होंने गुयाना के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है, जिसकी कैपिटल है George Town. Indian Premier League IPL 2020 की थर्टीन एडिशन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये करेगा यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात, जिसकी कैपिटल है अबू धाबी। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा रिलीज बुक सियासत में सदस्यता किसने लिखी है? इसे लिखी है विजय कुमार चौधरी जी ने, जो बिहार विधानसभा के अध्यक्ष हैं। भारतीय रेलवे ने किस राज्य के 3 रेलवे स्टेशनों पर ऑटोमेटिक लाइटिंग सिस्टम स्थापित किया है? तो इसका आंसर होगा मध्य प्रदेश। चलिए फ्रेंड्स, अब देखते हैं आज के करंट अफेयर क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने केंद्रीय और राज्य योजनाओं को प्रभावी तरह से लोगों तक पहुंचाने के लिए परिवार पहचान पत्र लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर होगा हरियाणा। हरियाणा राज्य सरकार ने परिवार पहचान पत्र लॉन्च किया है, जिसका मुख्य उद्देश्य है कि केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं को पारदर्शी तरह से लोगों तक पहुंचाया जाए। इस पहचान पत्र के अंतर्गत प्रत्येक परिवार को एक मानकर एक 8 अंकों का यूनिक आईडी वाला परिवार पहचान पत्र दिया जाएगा, जिसमें परिवार के मुखिया का नाम, आयु, मोबाइल नंबर और एड्रेस आदि डिटेल होंगे। अब बात हो रही है हरियाणा की, तो आइए देख लेते हैं हरियाणा राज्य के बारे में। हरियाणा नॉर्थ रीजन में पड़ता है। इसके पड़ोसी राज्य हैं उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पंजाब और इसकी थोड़ी सी सीमा हिमाचल प्रदेश से भी लगी हुई है। इसके कैपिटल है चंडीगढ़। करंट सीएम है मनोहर लाल खट्टर जी और यहाँ के करंट गवर्नर हैं सत्यदेव नारायण आर्य जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिरोशिमा दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो इसको सही आंसर होगा 6 अगस्त। हिरोशिमा दिवस 6 अगस्त को मनाया जाता है। 6 अगस्त 1945 को यूएसए ने जापान के शहर हिरोशिमा पर एक परमाणु बम गिराया था और उसके कुछ दिन बाद 9 अगस्त को नागासाकी पर भी गिराया था। इससे दोनों शहर नष्ट हो गए थे और इसमें लगभग 2 लाख से अधिक कैजुअल्टीज होने का अनुमान था। इस दिन को परमाणु हथियार पर प्रतिबंध लगाने और युद्ध और हिंसा के खिलाफ युद्ध और एंटी न्यूक्लियर डे के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने एआई पावर्ड यानी artificial intelligence powered artificial voice bot Exa launch किया है? तो इसका सही आंसर होगा एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक ने AI based voice bot Exa की शुरुआत की है। इसका मुख्य उद्देश्य है कि यह कस्टमर से ऑटोमेटिकली बात करेगा और उनके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देगा। इसमें एक वर्ड आया बोट। फ्रेंड्स, आपने बोट अगर आप टेलीग्राम यूज करते हैं तो उसमें ग्रुप में भी अक्सर ये वर्ड देखा होगा, बोट। बोट बेसिकली एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर होता है जिसे ह्यूमन के साथ इंटरेक्ट करने के लिए यानी उनसे बातचीत करने के लिए विशेष रूप से प्रोग्राम और डिजाइन किया जाता है। अब बात करें इस बोट एक्सा की, तो इसके लिए एक्सिस बैंक ने एक बेंगलुरु स्टार्टअप वेनाक्यूलर एआई के साथ पार्टनरशिप की है। अब बात हो रही है एक्सिस बैंक की, तो इसका हेडक्वार्टर है मुंबई, महाराष्ट्र में। और इसके करंट मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ हैं अमिताभ चौधरी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई ज्ञान मित्र ऑनलाइन एजुकेशन के लिए एक मोबाइल ऐप है, इसे किस रीजन में लॉन्च किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा डी, दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव। दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव में कोविड पेंडेमिक के चलते इस ऐप को लॉन्च किया गया है, जिससे स्टूडेंट घर पे ही स्टडी कर सकें। ई ज्ञान मित्र के द्वारा प्राइमरी और हायर सेकेंडरी के स्टूडेंट ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं और एग्जाम भी दे सकते हैं। बात हो रही है दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव की, जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश है। तो आइए देख लेते हैं इसके बारे में। दादरा एंड नगर हवेली और दमन और दीव पहले अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश थे, पर 26 जनवरी 2020 को इन दोनों को मर्ज कर दिया गया और इसका कैपिटल बनाया गया दमन को। ये वेस्ट रीजन में पड़ सकते हैं, आप मैप में देख सकते हैं, इसे रेड कलर से रिप्रेजेंट किया गया है। ये गुजरात और महाराष्ट्र के पास पड़ते हैं। इसके एडमिनिस्ट्रेटर, क्योंकि ये केंद्र शासित प्रदेश है तो यहाँ या तो लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं या तो एडमिनिस्ट्रेटर, तो यहाँ एडमिनिस्ट्रेटर हैं, तो इसके लिए एडमिनिस्ट्रेटर हैं प्रफुल्ल खोड़ा पटेल जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू और कश्मीर के नए लेफ्टिनेंट गवर्नर उपराज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही आंसर होगा manoj sinha। manoj sinha जी को g c murmu, girish chandr murmu जी के स्थान पर जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया है।
g c murmu, girish chandr murmu ji ने 5 अगस्त 2020 को लेफ्टिनेंट गवर्नर के पद से इस्तीफा दे दिया है। 5 अगस्त 2019 को धारा 370 हटाई गई थी और जम्मू एंड कश्मीर को केंद्र शासित राज्य बनाया गया था और इसके पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में girish chandr murmu जी को ही नियुक्त किया गया था और उन्होंने इसकी पहली वर्षगांठ पर यानी एक साल पूरा होने पर ही इस पद से इस्तीफा दे दिया। girish chandr murmu अब C A G comptroller and auditor general of India के रूप में कार्य करेंगे और manoj sinha अब जम्मू एंड कश्मीर के नए लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में कार्य करेंगे। अब बात करें manoj sinha की, तो ये बीजेपी से बिलोंग करते हैं और ये 2014 से 2019 के बीच यूपी के गाजीपुर से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे और इस कार्यकाल के दौरान ही इन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के स्वतंत्र प्रभार मंत्री के रूप में कार्य किया और साथ ही रेलवे मिनिस्ट्री के स्टेट मिनिस्टर के रूप में भी कार्यभार संभाला था। अब ये जम्मू एंड कश्मीर के नए लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में कार्यभार संभालेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस रेलवे स्टेशन पर यूवी यानी अल्ट्रावायलेट बैग बाथ नाम का एक किऑस्क का उद्घाटन किया गया है? तो इसका सही आंसर है Bangalore railway station. Bangalore railway station पर एक यूनिक किऑस्क का उद्घाटन किया है। इसका उद्देश्य है कि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के बीच बैग्स को सैनिटाइज करना। इस डिवाइस में चारों ओर से अल्ट्रावायलेट लाइट निकलती हैं और जो भी बैग या लगेज इससे होकर गुजरते हैं वह कीटाणु रहित हो जाते हैं। तो यूवी बैग बाथ का इनॉग्रेशन हुआ है बेंगलोर रेलवे स्टेशन पे और ये कैपिटल है कर्नाटका की। तो आइए देख लेते हैं कर्नाटका राज्य के बारे में। कर्नाटक साउथ रीजन में पड़ता है। इसके पड़ोसी राज्य हैं आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरल, तमिलनाडु और महाराष्ट्र। इसकी कैपिटल है बेंगलुरु। करंट सीएम है बी एस येदियुरप्पा जी और यहाँ के करंट गवर्नर हैं वाजू भाई वाला जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य रेलवे के मुंबई डिवीज़न द्वारा एक हेल्थ असिस्टेंट रोबोट डिजाइन किया गया है, उसका क्या नाम है? तो उसका नाम है रक्षक। रक्षक को सेंट्रल रेलवे के मुंबई डिवीज़न में senior divisional electrical engineer Sunil Bhairwa और उनके टीम के द्वारा डिजाइन किया गया है। यह डॉक्टर और मरीज के बीच दूर से ही रिमोटली कम्युनिकेट करता है। इसका मुख्य उद्देश्य है कोविड नाइन्टीन के प्रसार से बचना। इसके कंट्रोलिंग के लिए एंड्रॉयड ऐप और वाईफाई का यूज किया जाता है। इसके कुछ और फीचर्स देखें तो यह रोबोट पेशेंट के टेम्परेचर को मेजर कर सकता है, पल्स को भी मेजर कर सकता है, साथ ही उसके ब्लड में ऑक्सीजन के परसेंटेज को मेजर कर सकता है और यह सैनिटाइजेशन का भी कार्य करता है और साथ में यह मरीज को मेडिसिन और भोजन भी सर्व कर सकता है।
और डॉक्टर और मरीज के बीच में यह कम्युनिकेशन का भी एक माध्यम है। तो यह रोबोट छः घंटे तक कार्य कर सकता है और मैक्सिमम दस किलोग्राम का वेट ट्रे में उठा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने किस राज्य के पहले golf course Thenzawl golf resort का उद्घाटन किया है? तो इसका सही आंसर होगा Mizoram. Ministry of culture and tourism के स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री ने न्यू दिल्ली से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से स्वदेश दर्शन योजना के तहत मिजोरम के पहले गोल्फ कोर्स यानी थेंजोल गोल्फ रिजॉर्ट का उद्घाटन किया है। बात करें अगर भारत में, तो भारत में 230 से भी अधिक गोल्फ कोर्स हैं। और बात हो रही है मिजोरम की, तो आइए देख लेते हैं मिजोरम राज्य के बारे में। मिजोरम नॉर्थ ईस्ट रीजन में आता है। इसके पड़ोसी राज्य हैं त्रिपुरा, असम और मणिपुर। इसकी कैपिटल है आइजोल। करंट सीएम है जोरमथांगा और यहाँ के करंट गवर्नर हैं P S Sreedharan Pillai ji. Next question है, निम्न में से किसने विशेष कोड टू विन नाम की पुस्तक लिखी है? तो इसका सही आंसर होगा निरुपमा यादव। विशेष कोड टू विन भारत के सबसे कम उम्र के बास्केटबॉल कैप्टन विशेष भृगुवंशी की बायोग्राफी है। इसे स्पोर्ट जगत की जानी मानी लेखिका निरुपमा यादव जी द्वारा लिखा गया है। इस बुक को 29 अगस्त को नेशनल स्पोर्ट्स डे के मौके पर रिलीज किया जाएगा। अब बात करें विशेष भृगुवंशी की, तो ये यूपी के वाराणसी से बिलोंग करते हैं और 2007 से बास्केटबॉल खेल रहे हैं। इन्होंने एशियन गेम्स, एशियन चैंपियनशिप और अन्य चैंपियनशिप में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी राव पाटिल निलंगेकर जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? इसका सही आंसर होगा महाराष्ट्र। सीनियर कांग्रेस लीडर और महाराष्ट्र के पूर्व सीएम शिवाजी राव पाटिल निलंगेकर का 88 वर्ष की आयु में पुणे में निधन हो गया है। इन्होंने 3 जून 1985 से 6 मार्च 1986 के बीच लगभग एक वर्ष के लिए महाराष्ट्र के दसवें मुख्यमंत्री के रूप में कार्यभार संभाला था। उन्होंने वर्ष 1968 में महाराष्ट्र एजुकेशनल ट्रस्ट की स्थापना की थी। फ्रेंड्स, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको daily current affairs वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाया करे। THANK U FOR WATCHING THIS VIDEO.